दोस्तों, क्या आप अपने Phonepe को अनइंस्टॉल करके और फिर कभी दोबारा Phonepe को इंस्टॉल करके अपने यूपीआई आईडी को बना रहे हैं और जब आप अकाउंट ऐड करने जा रहे हैं तो अकाउंट ऐड करने के टाइम आपका अकाउंट ऐड नहीं हो रहा है या आपने अपने मोबाइल को रीसेट कर दिया है और फिर से दोबारा आप अपने Phonepe को बना रहे हैं और Phonepe बनाने के टाइम अपने अकाउंट को ऐड कर रहे हैं लेकिन आपका अकाउंट ऐड नहीं हो रहा है और इस तरह लिख के आ रहा है कि validate mobile number we need to send an SMS from और आपका मोबाइल नंबर दिखा रहा होगा to fetch your link bank account और सिंगल सिंगल सिम और डबल सिम दिखा रहा है। और दोस्तों ये मोबाइल नंबर आपके मोबाइल में ही है, फिर भी इस तरह का प्रॉब्लम लिख के आ रहा है। तो दोस्तों Aaj ke es video me हम आपको बताएंगे कि आप कैसे अपने इस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन करेंगे और ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा। अगर दोस्तों वीडियो आप स्किप करेंगे तो समझ में नहीं आएगा, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। और दोस्तों मैं ये भी बताऊंगा कि ये प्रॉब्लम आपको क्यों आ रहा है। तो चलिए दोस्तों इसके सॉल्यूशन को देखते हैं। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले मोबाइल के सेटिंग को ओपन करेंगे और उसके बाद आपके मोबाइल में सिस्टम ऐप अपडेट नाम से ऑप्शन आ रहा होगा, तो इस ऑप्शन को ओपन कर लेंगे और आपके मोबाइल में जिस ऐप का अपडेट मांग रहा होगा उस ऐप को यहाँ दिखा रहा होगा। तो दोस्तों इसी में सिक्योरिटी नाम से एक ऐप होगा, तो दोस्तों इस ऐप को अपडेट कर लेना होगा। दोस्तों मेरे में ओपन दिखा रहा है क्योंकि मेरा ऑलरेडी अपडेट है। तो दोस्तों पहले आप इसको अपडेट कर लेंगे और उसके बाद फिर से आप सेटिंग से बैक चलेंगे। और दोस्तों सेटिंग से बैक आने के बाद आपके मोबाइल में टूल नाम से एक फोल्डर होगा, इस फोल्डर को ओपन करेंगे और इसी में आपने जो सिक्योरिटी ऐप को अपडेट किया वो अपडेट यहाँ दिखा रहा होगा। तो, तो इस ऐप को आप ओपन कर लेंगे और ऐप ओपन होकर इस तरह दिखेगा। और इसी में राइट साइड में ऊपर में सेटिंग का ऑप्शन होगा, तो इस पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद यहाँ से बहुत सारा ऑप्शन आएगा, तो इसी ऑप्शन में नीचे चलना होगा। जब आप नीचे जाएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा विड्रॉल ऑफ कंसेंट और ये जो है एक्टिवेट होगा, तो इसको आप यहाँ से, से डीएक्टिवेट कर देंगे, मतलब कि आप इसको ग्रीन साइन को हटा देंगे। इसको हटाने के लिए आप इस पर क्लिक करेंगे, तो क्लिक करने के बाद इसका कंसेंट कुछ यहाँ से लिख के आएगा, तो इसको आप पढ़ लेंगे और उसके बाद फिर से विड्रॉल पे क्लिक कर देंगे। और दोस्तों जब आपका Phonepe ऐप बन जाएगा उसके बाद आप फिर से यहाँ आके इस फिर से एक्टिवेट कर सकते हैं और यहाँ से ऑटोमेटिक जो है आप सिक्योरिटी से एग्जिट हो जाएंगे। इसके बाद अपने Phonepe में आएंगे और अपने Phonepe के अकाउंट को ओपन करेंगे और उसके बाद लेफ्ट साइड में ऊपर में आपका प्रोफाइल दिखा रहा होगा, उस प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से आपके बैंक अकाउंट को ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा और पेमेंट मेथड में ऐड बैंक अकाउंट लिखा होगा, तो इस ऐड बैंक अकाउंट पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ आपका मोबाइल नंबर दिखा रहा होगा और यहाँ से अपने बैंक को नाम को सर्च करके अपने बैंक के नाम को सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मेरा पंजाब नेशनल बैंक है तो मैं अपने पंजाब नेशनल बैंक को सेलेक्ट कर लेता हूँ।
और उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको सिम सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा और आपके मोबाइल में जो जो सिम है उसका नाम भी लिख रहा होगा। दोस्तों पहले सिंगल सिम और डबल सिम लिखता था। तो दोस्तों यहाँ से अपने सिम के स्लॉट को सेलेक्ट करेंगे कि आपके खाते में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर सिम वन में है कि सिम सिम टू में है, और सिम के स्लॉट को सेलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद जो है एस एम एस सेंडिंग होगा और आपके मोबाइल नंबर से एक एस एम एस सेंड किया जाएगा और आप जो मोबाइल नंबर इंटर किए हैं उस मोबाइल नंबर से लिंक अकाउंट को फाइंड किया जाएगा और फाइनली आपके मोबाइल नंबर से लिंक अकाउंट को फाइंड कर लिया जाएगा और आपके Phonepe में आपका अकाउंट ऐड हो जाएगा। और इस तरह लिख के आ जाएगा अकाउंट एडेड सक्सेसफुली और आपका अकाउंट नंबर दिखा रहा होगा, आपका नाम दिखा रहा होगा, आपका एफ एस सी कोड दिखा रहा होगा, आपका U P I I D दिखा रहा होगा और नीचे में डन का ऑप्शन होगा। तो यहाँ से तो फाइनली आपका अकाउंट नंबर ऐड हो गया। अब इसके बाद नीचे में डन पे क्लिक कर देंगे और आपके मोबाइल नंबर पे Phonepe के द्वारा एस एम एस भी आ जाएगा। तो दोस्तों इसी तरह आप अपने Phonepe के एरर को सोल्व कर सकते हैं। दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आपके Phonepe के एरर का सॉल्यूशन मिल गया होगा। और अगर आपके Phonepe के एरर का सॉल्यूशन नहीं मिला है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपका सॉल्यूशन हो गया होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। और दोस्तों बता दूं कि ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है, तो दोस्तों ये प्रॉब्लम खासकर रेडमी के मोबाइल में आ रहा है।